Welcome to Vidyalay study point. आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं क्लास 11th का home science का new syllabus एंड इससे पहले हमने इसका syllabus डिस्कस किया था, जिसमें हमने फाइनल एग्जाम्स के लिए syllabus ऑलरेडी डिस्कस कर लिया इसका। जिन बच्चों ने फाइनल का syllabus नहीं देखा home science का, आपको वीडियो के टाइटल पे क्लिक करना है, वहाँ से आपको डिस्क्रिप्शन दिख जाएगा, वहाँ से आपको जो है playlist पे क्लिक करना है एंड वहाँ पे हमने फाइनल का एंड mid term का दोनों ही playlist बनाया हुआ है। वहाँ से आप इजीली उन सारी वीडियोस को देख पाएंगे जो हमने ऑलरेडी कई सारे सब्जेक्ट के क्लियर किए हुए हैं। आज की इस वीडियो में home science का mid term का syllabus डिस्कस करेंगे एंड mid term का एग्जाम लगभग आपका सितंबर अक्टूबर में होता है, तो इसका syllabus आज की इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, जिससे काफ़ी ज़्यादा बच्चे फर्स्ट टर्म भी कहते हैं। तो mid term के अंदर जो चैप्टर्स आने वाले वो आज की इस वीडियो में हम कवर करेंगे। कौन कौन से चैप्टर आपके mid term जो एग्ज़ाम है उसके अंदर पूछे जाएंगे home science से। चलिए आगे बढ़ते हैं home science की तरफ, आगे syllabus की तरफ। एंड कोई आपका डाउट रह जाता है आप मुझसे इंस्टाग्राम पे पूछ सकते हैं। मेरी इंस्टाग्राम आईडी आप सभी के सामने है, कृष्णा साहनी जीरो एट करके। कोई भी डाउट हो आप मुझसे यहाँ पे पूछ सकते हैं। टेलीग्राम चैनल हमारा ज्वाइन कर सकते हैं, जो कि class 11th के लिए बनाया हुआ है, V S P class eleventh group. अगर आप टेलीग्राम पे सर्च करेंगे तो वहाँ आपको हमारा चैनल मिल जाएगा। वहाँ पे अगर आप ज्वाइन हो जाते हैं, जो इंपॉर्टेंट अपडेट्स होते हैं वो हम वहाँ पे प्रोवाइड करवाते रहते हैं। चलिए syllabus की तरफ आए तो इसके अंदर आपको home science में दो किताबें पढ़नी है class 11th में, मानव परिस्थिति और परिवार विज्ञान, ये भाग वन है एंड दूसरा भाग टू है। ये दो किताबें आपको home science के अंदर पढ़नी होती है। चलिए बाकी mid term के syllabus की तरफ आते हैं हम। इंग्लिश मीडियम में कुछ इस तरह से ये किताब है, इंग्लिश मीडियम में ऐसी ये किताब दिखती है। पहली, सबसे पहली बुक का हम डिस्कस करते हैं कि इस वाली बुक के अंदर कौन कौन से चैप्टर आपके mid term एग्जाम्स में पूछे जाएंगे। तो यहाँ आपकी तरफ आए तो ये है आपका जो है कंटेंट दिया रहता है, यानी यहाँ पे सारे चैप्टर आपके दिए हुए, जैसे chapter one, chapter two, three, four, five, six, seven, ये टोटल सात चैप्टर आप देख रहे हैं। जैसे कि पहला चैप्टर दिया हुआ है परिचय के ऊपर है, दूसरा चैप्टर है स्वयं को समझना, तीसरा चैप्टर है भोजन पोषण स्वास्थ्य और स्वास्थ्यता, चौथा चैप्टर है संसाधन प्रबंधन, पांचवा है कपड़े हमारे आसपास, छठा है संचार माध्यम और संचार कौशल, सातवां चैप्टर है विविध संदर्भों में सरोकार और आवश्यकताएं। सेम इसे आप इंग्लिश मीडियम में भी यहाँ पे देख सकते हैं। एंड इस यूनिट को काट देना है आपको, क्योंकि ये यूनिट यहाँ पे वन एंड टू गलत बताया हुआ है। आपका यूनिट वन ये है, यूनिट टू है ये आपका, ठीक है, याद रखना है। तो ये यूनिट टू है आपका एंड ये आपका यूनिट थ्री है। तो इस तरह से तीन यूनिट है इस वाली बुक के अंदर। एंड हिंदी मीडियम में भी सेम आपका यूनिट वन ये है, यूनिट टू है ये आपका, यूनिट इकाई वन जो लिखा हुआ है ये आपका इकाई टू है एंड इकाई थ्री आपका ये वाला है।
ठीक है। एंड ये आपका तीन यूनिट इस वाली बुक में है और दो यूनिट जो है अगली वाली बुक में है। तो आइए एक बार हम mid term के syllabus को समझे। इसमें सात चैप्टर आपके दिए हुए, ये सात के सात चैप्टर आपको mid term एग्जाम्स के लिए पढ़ने हैं। ये जो इसका सातवें का आप गा वाला पार्ट जो देख रहे हैं, भारत की वस्त्र परंपराएं, ये वाला टॉपिक आपको नहीं पढ़ना है, ये कटा हुआ है। जो cbse का syllabus है उसके अंदर ही ये टॉपिक ही नहीं है, तो ये आपका कटा हुआ है। एंड डीओई के syllabus में भी हमने देखा सेम, आप इसे इंग्लिश मीडियम में भी काट देना है आपको। टेक्सटाइल ट्रेडिशन इन इंडिया दिया हुआ है, ये आपका सी वाला पार्ट आपको नहीं पढ़ना है, बाकी आपको सारे चैप्टर्स पढ़ने हैं। आगे की तरफ चले, भाग दो है आपका। भाग दो के अंदर कुछ इस तरह से आपके बुक चैप्टर्स दिए हुए। बाकी हम बात करते हैं mid term एग्जाम्स में आपके कौन कौन से चैप्टर पूछे जाएंगे। आइए एक बार हम mid term एग्जाम्स के जो आपके चैप्टर दिए हुए उसकी तरफ बढ़ते हैं, कौन कौन से चैप्टर आपको mid term एग्जाम्स में पढ़ने हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं जो डीओई की तरफ से syllabus दिया जाता है उसके अंदर ये बताया हुआ है। एंड इसमें आप देखेंगे इकाई वन, जिसके अंदर आपका पहला चैप्टर है गृह विज्ञान का जो परिचय वाला चैप्टर था वो है। एंड यहाँ पे टॉपिक भी बताया हुआ है। तो चैप्टर नंबर जो वन है आपका, ये से आप नोट कर ले, ये आपका mid term एग्जाम्स में पूछा जाएगा। आगे की तरफ अगर हम बढ़े तो आपका आता है यूनिट टू। यूनिट टू के अंदर जो है आपका, क्योंकि जो चैप्टर वन है सिर्फ उसके अंदर यूनिट वन के अंदर सिर्फ एक ही चैप्टर है, वो है चैप्टर नंबर वन। चलिए यूनिट टू के अंदर एक बार हम देख लेते हैं। यूनिट टू के अंदर अगर हम देखें तो यूनिट टू के अंदर है अध्याय स्वयं को समझना, एंड ये आपका चैप्टर नंबर टू है जो कि पूछा जाएगा आपका mid term एग्जाम्स में। इसके टॉपिक आप देख सकते हैं, मैं सारे टॉपिक आपको पढ़ के बताऊंगा तो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी, इसीलिए आप इसे पढ़ लेना। टॉपिक मैं आपको दिखा देता हूँ, ये सभी टॉपिक रहेंगे जो आपको पढ़ना है। आगे की तरफ आए तो ये है आपका अध्याय भोजन पोषण स्वास्थ्य और स्वस्थता, ये आपका चैप्टर नंबर थ्री है, ये आपको पढ़ना है mid term एग्जाम्स के लिए। एंड इसके टॉपिक्स आप देख सकते हैं, ये सभी टॉपिक आप सभी के सामने है। नीचे और भी टॉपिक दिए हुए मैं आपको दिखाते चलता हूँ, ये टॉपिक्स है जो आपको पढ़ने होंगे। आगे की तरफ आए तो ये है आपका संसाधन प्रबंधन, चैप्टर चैप्टर का नाम है ये, एंड चैप्टर नंबर ये है आपका फोर, एंड इसके आप टॉपिक्स देख सकते हैं, ये आपको पढ़ना है। आगे की तरफ आए तो और भी इसके टॉपिक दिए हुए हैं, वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। नीचे की तरफ और भी टॉपिक है। चलिए अगला चैप्टर है आपका कपड़े हमारे आसपास, इस चैप्टर का नाम है और ये है आपका चैप्टर नंबर पांचवा। इसके टॉपिक आप देख सकते हैं, सूती, रेशे, वस्त्र उत्पाद, ये सारे टॉपिक है इसके, तो ये आपको पढ़ने हैं एग्जाम्स के लिए। आगे की तरफ आते हैं, आगे, आगे और भी इसके टॉपिक है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। अगला चैप्टर है आपका अध्याय संचार माध्यम और संचार प्रौद्योगिकी, ये चैप्टर का नाम है, चैप्टर नंबर सिक्स है ये आपका। इसके आप टॉपिक्स देख सकते हैं, संचार और संचार प्रौद्योगिकी, संचार माध्यम, ये सारे इसके टॉपिक है। एंड जो लास्ट यूनिट रहता है इस पहली वाली बुक के अंदर, यूनिट थ्री आपका, इकाई थ्री, उस यूनिट का नाम है, आप यहाँ पे देख सकते हैं परिवार, समुदाय और समाज के प्रति जो है समझ, ये आपका जो है यूनिट जो थ्री है उसका नाम है। एंड इस चैप्टर के नाम देखें तो विविध संदर्भों में सरोकार और आवश्यकताएं, चैप्टर नंबर ये आपका सेवन है। एंड इसका क वाला पार्ट आप देख सकते हैं एंड ख वाला पार्ट है। एंड जो ग वाला पार्ट था मैंने आपको बताया था वो कट गया, तो मैं आपको syllabus में भी दिखाऊंगा, ग वाला पार्ट मेंशन ही नहीं किया। बाकी आप टॉपिक्स देख सकते हैं, ठीक है। ये देखिए यहाँ पे खा वाला पार्ट यहाँ पे आप देख रहे होंगे ये दिया हुआ है, बट ग वाला पार्ट दिया ही नहीं हुआ है। एंड यहाँ पे आपका syllabus जो है ख़त्म हो जाता है mid term के लिए, ठीक है। तो टोटल आप समझ लीजिए कि सात चैप्टर आपको पढ़ने हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से यहाँ पे बताया हुआ है। इसके अंदर ये डीओई की तरफ से दिया जाता है, जिसके अंदर mid term का जो syllabus है वो बताया होता है कि जो एग्ज़ाम होगा आपका, यानी mid term का जो एग्ज़ाम होगा उसके अंदर कितने चैप्टर पूछे जाएंगे। तो सात चैप्टर तक इन्होंने यहाँ पे बताया है। इसके बाद जो आपको चैप्टर पढ़ने हैं वो सारे फाइनल एग्जाम्स में आपसे पूछे जाएंगे। mid term में जो चैप्टर आने हैं वो फाइनल में भी आने, इतना याद करके रखे, कोई बच्चा ये ना समझे जो आपने mid term में पढ़ लिया वो आ, फाइनल एग्जाम में नहीं आएगा, ऐसा नहीं है। सभी आपको चैप्टर्स पढ़ने होंगे फाइनल एग्जाम्स के लिए। मैंने वैसे ऑलरेडी syllabus आपको बता दिया फाइनल का, बाकी mid term के लिए आप समझ लीजिए सात चैप्टर आपको तैयार करके रखने हैं। I hope कि आपको समझ आ गया होगा। I hope कि आप समझ गए होंगे कौन कौन से चैप्टर, जैसे कि आपकी जो पहली जो बुक है, ये वाली जो बुक है पूरी की पूरी आपकी पूछी जाएगी mid term एग्जाम्स में, जैसे कि पहला चैप्टर, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा एंड सातवां। सातवें का सिर्फ ये वाला पार्ट आपको छोड़ देना है, बाकी आपकी पूरी जो बुक है पहली वाली भाग वन वाली वो पूछा जाएगा आपसे mid term में। बाकी जो सेकंड बुक की तरफ अगर हम चले, ये भाग दो, तो इससे कोई भी चैप्टर आपका mid term एग्जाम्स में नहीं पूछा जाएगा, ठीक है। mid term के लिए आपको कोई चैप्टर नहीं पढ़ना है इनसे, फाइनल के लिए आपको पढ़ना है इसका चैप्टर जो भी है पूछा जाएगा। mid term में इस बुक से कोई भी पार्ट जो है, कोई भी चैप्टर नहीं पूछा जाएगा। I hope आप समझ गए होंगे syllabus को, जो mid term का आपका syllabus होने वाला है। टोटल सात चैप्टर आपके पूछे जाएंगे। I hope कि आपको समझ आ गया होगा। अभी भी आपका कोई डाउट रहता है तो आप मुझसे इंस्टाग्राम पे ज़रूर पूछिए, यहाँ पे मैं सभी बच्चे के क्वेश्चंस का ज़रूर रिप्लाई करता हूँ। तो यहाँ पे आपका कोई भी डाउट हो तो पूछ सकते हैं। कृष्णा साहनी जीरो एट करके मेरी इंस्टाग्राम आईडी है। आप टेलीग्राम पे भी ज्वाइन हो सकते हैं, हमारा टेलीग्राम पे चैनल है class 11th के लिए बनाया हुआ, class VSP class eleventh group नाम से। किसी भी बच्चे को ज्वाइन करना है तो ज्वाइन कर सकता है, आपको सिर्फ सर्च करना है टेलीग्राम पे वीएसपी class 11th group, आपको वो चैनल मिल जाएगा। बाकी वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करें। कोई आपका सजेशन या आपका कोई डाउट रहता है तो आप कमेंट भी कर सकते हैं। बाकी वीडियो अच्छा लगा हो तो शेयर जरूर करना है, लाइक जरूर करना है। एंड चैनल पे अगर आप नए हैं, नीचे आपको सब्सक्राइब का एक बॉक्स दिखेगा दिखेगा जहां सब्सक्राइब लिखा होगा, उस पर क्लिक करने के बाद आपको बेल आइकन को ऑल पे सेलेक्ट कर लेना है। इससे जब भी हम कोई नई वीडियो डालेंगे तो आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाया करेगी और आप हमारी वीडियो सबसे पहले देख पाओगे। बाकी यही था आज का वीडियो। चलिए मिलता हूँ आपसे अगली और एक्साइटिंग वीडियो में। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।